पिसान साथियो नमस्कार आधुनिक समय में खेती के भी बहुत सारे प्रारूप देखने को मिल रहे हैं पहले हम एक सिंगल क्रॉप लगाया करते थे आज कल हम दो या तीन या चार क्रॉप भी एक साथ लगाने लग गए हैं उनके क्या फायदे हो सकते हैं इस बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे तो आईए आपको लिये चलता हूँ मैं नागपूर के हमारे एक मित्र है पराग लश करें वैसे तो पेशे से चार्टर्ड एकाउंटेंट है लेकिन और खेती में उनका बहुत इंट्रेस्ट है और लग नया करने जा रहे हैं अलो एब्रिवन बॉनिंग हम अमारे एक अत्रक के प्लांटेशन के लॉट में जा रहे हैं कुछ एक एकड़ हम अत्रक प्लांट के एस साल एंड इस यार वियर एंट्रिंग इंटू टू टैर ऑफ अग्रिकल्चर लास्ट यह तक हम तो वन टैर ही कर सीड्स लगाए हैं बीच बीच में यहां पर अत्रक है यहां चौला फली है तो यह नैट्रोजन फिक्सीजन भी करेगा अपना कुछ इंकम भी जनरेट करेगा और प्लस वीड्स बुनि आने देगा इसके साथ वी आर अलसो प्लानिंग जैसे आप देख सकते हैं जो पॉट तो यह इस बार हमारा वन एकर का पुरा प्लॉट है कम्प्लीटली प्लान्टेशन हो गया है और चौला फली उपर आ भी गई है और स्वे वेटिंग फॉर जेंजर तो काम आप ओके बाई तो आपने देखा एकी समय में एकी फिल्ड में किर्स प्रकार तीन थसलों का नियो है उसके एकी सब्सक्राइब लना प्लेल के थे जरील का लोगत लिओं के प्लेली यह फाब के चाहिए तो कि थो को तो इसो की छाए मैंने पर आता है गई क्ला मरींग मेंका उसना जाओ तो यही बिस्टिंग ए मारिंन रहेंग और मोरिंग में Calum जड़के गिरेंगे तो उस पर जमीन पर मल्चिंग भी होती रहेगी और जमीन की सूपिकता यानि फर्टिलिटी भी बढ़ती रहेगी तो इस प्रकार एक से अधिक क्रॉप लगा कर आप ने सिर्फ खर्चों पर नियंतर कर सकते हैं बलकि अपनी आई भी बढ़ा सकते हैं त लाइकान दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें